हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। बिहार फायरमैन भर्ती 2021 फायरमैन का टेस्ट लगाइए। टोटल 25 क्वेश्चन है। 25 क्वेश्चन में से कम से कम 20 क्वेश्चन सही करने की कोशिश कीजिएगा और अपना स्कोर भी जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। मौर्य साम्राज्य की राजधानी कहाँ स्थित थी? जो मौर्य साम्राज्य है इसकी राजधानी कहाँ स्थित थी ये आपको बताना है। जो मौर्य साम्राज्य है इसकी स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने किया था और इसकी राजधानी जो स्थित थी ये पाटलिपुत्र स्थित थी। अभी के पटना वाला क्षेत्र जो हो गया पाटलिपुत्र, ये याद रखिएगा। पहले के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो देखिए, कृत्रिम ईंट डाकयार्ड वाला एकमात्र भारतीय स्थल कौन सा था? डाकयार्ड मीन्स की जहाँ पर पानी वाला जहाज आकर रुकते हैं, ठीक। तो ये याद ध्यान में रखिएगा, ये आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि कृत्रिम ईंट डाकयार्ड वाला एकमात्र भारतीय स्थल कौन सा था प्राचीन में। आप देखिएगा सिंधु घाटी सभ्यता के समय आपको था, ठीक। ये बंदरगाह होता है, डाकयार्ड मतलब बंदरगाह। आपके सामने सभी ऑप्शन है, सभी ऑप्शन देखने के बाद ही आपको आंसर लगाना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा लोथल। लोथल एक बंदरगाह था आपको सिंधु घाटी सभ्यता का, और ये ईंट से बना हुआ था, ये ध्यान में रखिएगा। कृत्रिम ईंट से बना पहला डॉकयार्ड था, इसकी बंदरगाह था। और लोथल स्थित कहाँ पर है, तो लोथल जो स्थित है ये गुजरात में स्थित है, क्वेश्चन पूछ सकता है। और ये जो लोथल है ये किस नदी पर स्थित, किनारे स्थित है, तो ये भोगवा नदी, ये भी ध्यान में रखिएगा, भोगवा नदी। आपसे क्वेश्चन पूछेगा तो आराम से लगा लीजिएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन देखिए कि कुचिपुड़ी नृत्य किस राज्य की शास्त्रीय नृत्य शैली है। जो कुचिपुड़ी नृत्य है ये किस राज्य की शास्त्रीय नृत्य शैली है? जैसे आठ शास्त्रीय नृत्य शैली है उसमें से कुचिपुड़ी है, और कुचिपुड़ी के कहाँ के, तो आंध्र प्रदेश के शास्त्रीय नृत्य शैली है, ठीक। यह ध्यान में रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है। जैसे कि उड़ीसा का उड़ीसी है, ठीक है, पूछ सकता है आपसे क्वेश्चन। जैसे कि सबसे प्राचीन शास्त्रीय नृत्य में आता है भारतनाट्यम जो कि तमिलनाडु से है, और उसके बाद होता है कथकली और मोहिनी अट्टम। ये जो दो शास्त्रीय नृत्य है ये कहाँ से है, तो ये केरल से है, ये भी ध्यान में रखिएगा, क्वेश्चन आपसे कहीं से घुमा कर पूछ सकता है। बिहू जो पूछेगा तो बिहू कहाँ से रिलेटेड है, तो बिहू असम से रिलेटेड है, ये भी ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, भारत में राष्ट्रीय विधि दिवस के रूप में कौन सा दिन मनाया जाता है? राष्ट्रीय विधि दिवस या कानून कानून दिवस भी बोल सकता है लॉ डे के रूप में। तो भारत में राष्ट्रीय विधि दिवस के रूप में कौन सा दिवस मनाया जाता है, ये आपसे पूछ रहा है क्वेश्चन। तो आपको बता दें कि 26 नवंबर को राष्ट्रीय विधि दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है, तो आप सभी लोगों को पता है कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान बन गया था और कुछ प्रावधान उसी समय लागू भी हुए थे, लेकिन पूर्णतः जो संविधान लागू हुआ था ये छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू हुआ था, इसलिए हम लोग छब्बीस जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाते हैं। लेकिन विधि दिवस मनाने का जो बनाया गया योजना ये छब्बीस नवंबर को मनाया गया, क्योंकि छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान बन गया था और कुछ प्रावधान लागू भी हो गए थे, ये ध्यान में रखिएगा। तो फोर के आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर ए हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, किस लड़ाई ने मोहम्मद गोरी के लिए दिल्ली क्षेत्र खोल दिया? किस लड़ाई ने मोहम्मद गोरी के लिए दिल्ली का क्षेत्र खोल दिया, ये आपको बताना है क्वेश्चन। देखिए तराइन का युद्ध हुआ था, तराइन का दो महत्वपूर्ण निर्णायक युद्ध था। तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था जो कि पृथ्वीराज चौहान और आपको मोहम्मद गोरी के बीच में हुआ था। पृथ्वीराज चौहान मीन्स कि पृथ्वीराज तृतीय उन्हें भी बोला जाता है, पृथ्वीराज तृतीय थे और उन्हें चौहान पृथ्वीराज चौहान देगा या पृथ्वीराज तृतीय देगा, कंफ्यूज नहीं होना चाहिए, ठीक। तो ये जो हुआ था मोहम्मद गोरी और आपको पहला जो तराइन का युद्ध हुआ था मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में हुआ था, जिसमें मोहम्मद गोरी हार गया था। लेकिन वहीं तराइन के दूसरे युद्ध देखिएगा तो इसमें हो गया मोहम्मद गोरी जीत गया और फिर उसी के बाद देखिएगा भारत पर लगातार आक्रमण होते गए और भारत पर विदेशी आकर यहाँ पर बस गए और यहाँ पर अलग अलग वंश की स्थापना भी हुआ, ठीक। यह ध्यान में रखिएगा। आगे जाकर पानीपत की पहली लड़ाई भी हुआ था। पानीपत, इसका आंसर जो हो जाएगा सही में इसका आंसर जो हो जाएगा ये तराइन के दूसरे युद्ध ने आपको खोल दिया था दिल्ली क्षेत्र का, आपको दरवाजा बोल सकते हैं या आपको दिल्ली क्षेत्र के लिए कोई भी ए, मतलब कि युद्ध करने के लिए आ, आता था। अब उसके बाद और कोई आपको निर्णायक अभी नहीं युद्ध हुआ था इसके बाद। इसके बाद जो निर्णायक युद्ध हुआ था ये आपको पानीपत का पहली लड़ाई हुआ था, जो पानीपत का पहली लड़ाई हुआ। देखिए आपको जो तराइन के युद्ध हुआ उसके बाद अफगानों का यहाँ पर आगमन हुआ, अलग अलग अफगान शासक आए और आक्रमण किए, अपना वंश की स्थापना किए। फिर उसके बाद देखिए मुगल आते हैं। मुगल जो आते हैं 1526 में सबसे पहला जो है बाबर, बाबर मुगल आता है तो वो पानीपत की पहली लड़ाई होता है 1526 में, ये याद रखिएगा। बाबर और इब्राहिम लोदी, इब्राहिम लोदी लोदी वंश का लास्ट शासक था और वो भी अफगान शासक था और वहाँ से अफगान वंश, अफगान वंश का समाप्ति हो जाता है, ठीक। तो ये 1526 में पानीपत का पहली लड़ाई हुआ था, 1526 में पानीपत की दूसरी लड़ाई हुआ था, एक अकबर और हेमू के बीच में हुआ था। और 1761 में पानीपत की तीसरी लड़ाई हुआ था। ये कब किसके किसके हुआ था? मराठा और अफगानों के बीच में हुआ था। ये सब आप याद रखिए, क्वेश्चन पूछ सकता है। आगे चलते हैं। अब्दाली था, मराठा अब्दाली के बीच में आपको तृतीय युद्ध हुआ था। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए कि भारत में अंग्रेजी शिक्षा के परिचय के लिए मुख्य रूप से कौन उत्तरदायी है? तो भारत में अंग्रेजी शिक्षा के परिचय के लिए निम्नलिखित में से कौन उत्तरदायी है, ये आपसे पूछ रहा है। तो आपको पता होना चाहिए कि लॉर्ड विलियम बेंटिंक के समय ही लॉर्ड मैकाले को नियुक्त किया गया था और उसमें पाश्चात्य शिक्षा में इसकी अंग्रेजी शिक्षा को बहाल करने के लिए कहा गया था, तो ये लॉर्ड मैकाले हो जाएगा, ठीक। ये ध्यान में रखिएगा। सिक्स का आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। ये भारत में अंग्रेजी शिक्षा के लिए मुख्य रूप से उत्तरदायी यही माना जाता है। और राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय का तो नाम आप जानते ही होंगे। सती प्रथा के उन्मूलन जो हुआ था अठारह सौ उनतीस में लॉर्ड विलियम बेंटिंक किया था अठारह सौ उनतीस में, तो ये इसमें मुख्य सहयोग राजा राम मोहन राय ने भी दिया था, ये ध्यान में रखिएगा। लॉर्ड डलहौजी का नाम सुनते ही आपको ट्रेन आता होगा दिमाग में, या राज्य की हड़प नीति लॉर्ड डलहौजी द्वारा ही लागू किया था और इसी के शासनकाल में अठारह सौ तिरपन में मुंबई से थाने के बीच में सबसे पहले ट्रेन का परिचालन भी हुआ था। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि गुरुमुखी लिपि किसके द्वारा विकसित की गई थी? जो गुरुमुखी लिपि है ये किसके द्वारा विकसित की गई थी? आपके सामने सभी ऑप्शन देख लेना है, उसके बाद ही क्वेश्चन का आंसर अपने मन में सोचना है। देखिए जो गुरुमुखी लिपि है तो आप देखिएगा जो गुरु ग्रंथ साहेब है वो गुरुमुखी लिपि में ही, या पंजाबी जो बोला जाता है वो गुरुमुखी लिपि में ही लिखा जाता है या बोला जाता है, ठीक। तो यहाँ पर आप देखिएगा बोला लिखा जाता है, लिपि लिपि लिखने के काम आता है। तो ये गुरु अंगद देव ने इसकी शुरुआत किया था, गुरु अंगद, ये याद रखिएगा, गुरु अंगद ने गुरुमुखी लिपि की लिखने की शुरुआत की थी। सेवन के आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, निम्नलिखित में कौन राज्यपाल की नियुक्ति करता है? ये बताना है कि निम्नलिखित में से कौन राज्यपाल की नियुक्ति करता है। आपके सामने ऑप्शन है, ध्यानपूर्वक देखना है और लगाना है, ठीक। तो आप सभी लोगों को पता है कि राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति किया जाता है वो राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है और राष्ट्रपति राज्यपाल को हटा भी सकते हैं, ये भी ध्यान में रखिएगा, क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। तो एट के आंसर क्या हो जाएगा? ए होगा, राज्य के भारत के राष्ट्रपति ही राज्य में राज्यपालों की नियुक्ति करते हैं, अलग अलग राज्यपालों को, ठीक। एक, एक राज्य या दो राज्य का एक ही राज्यपाल हो सकता है, ये भी ध्यान में रखिए। मीन्स कि एक से अधिक राज्यों का एक ही राज्यपाल बनाया जा सकता है, उसको अतिरिक्त प्रभार दिया जा सकता है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। तो एट के आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर ए हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है कि निम्नलिखित रीटों में से किस एक का अर्थ होता है शरीर आपके पास लाया जाए? शरीर आपके पास लाया जाए, जो आर्टिकल बत्तीस के तहत रिट जारी किया जाता है या आर्टिकल दो सौ छब्बीस, देखिए आर्टिकल 226 और आर्टिकल 32 में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। आर्टिकल 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट रिट जारी करता है अगर फंडामेंटल राइट का उल्लंघन होता है तो, और आर्टिकल 226 के तहत हाईकोर्ट में जाइएगा तो हाईकोर्ट रिट जारी कर सकता है, ठीक। इसी में से एक रिट है, पाँच रिट में से एक रिट है कि अपने शरीर को प्रकट किया जाए, इसकी पास लाया जाए, मतलब कि पास लाकर प्रकट किया जाए कानून, मतलब कि कोर्ट के सामने। तो ये इसमें से कौन ये बताता है, ठीक। आपका ऑप्शन ये रहा चारों। तो ये होता है बंदी प्रत्यक्षीकरण। कोई व्यक्ति मान लीजिए बंदी बनाया गया है, ठीक, तो उसको 24 घंटे के अंदर, इसकी 24 घंटे बाद या 24 घंटे के बोल सकते हैं 24 घंटे बीतते बीतते उसको कोर्ट के सामने पेश या मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है। वहीं बंदी प्रत्यक्षीकरण होता है। अगर यही आपको नहीं पेश किया जाता है तो आपका फंडामेंटल राइट का हनन होता है और इसके तहत आप रेट जारी, ये वाला रेट जारी किया जाता है हाईकोर्ट या सुप्रीम कोर्ट द्वारा और बताया जाता है कि आखिर ऐसा क्यों हुआ, पूछा जाता है पुलिस अधिकारियों से या कोई भी है उससे पूछा जाता है, ठीक। तो नाइन्थ के आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस है कि भारतीय संविधान के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? भारतीय संविधान के जनक के रूप में या भारतीय संविधान के पिता भी बोल सकते हैं, ये किसे जाना जाता है, ठीक। फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन किसे बोला जाता है, तो ये आपको बताना है, ये आपके सामने ऑप्शन है। तो आप सभी लोगों को पता है कि ये किसे कहा जाता है, तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ठीक, डॉक्टर अंबेडकर जी को जाना जाता है। और डॉक्टर अंबेडकर जो थे ये ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। इसकी संविधान के जो प्रारूप समिति था जिसके सात सदस्य थे उसमें से ये अध्यक्ष भी रह चुके हैं। और ये आप याद रखिएगा कि जो गोलमेज सम्मेलन हुआ था तो तीनों गोलमेज सम्मेलन में भी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने ही भाग लिया था। और जो पूना पैक्ट हुआ था ये डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के बीच में हुआ था, ये भी ध्यान में रखिएगा, आगे क्वेश्चन पूछ सकता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? सौर मंडल में आप देखिएगा नौ ग्रह है, जो कि नौ ग्रह पहले था, माफ कीजिएगा अभी आठ ग्रह है, ठीक। 2006 में जो नौवा ग्रह है प्लूटो, उसको बावना ग्रह घोषित कर दिया गया, बावना ग्रह हो गया, तो अभी आठ, आठ ग्रह है, ठीक। और जो सूरज की परिक्रमा लगाते हैं, यह ध्यान में रखिएगा, जो आठों ग्रह में सबसे चमकीला ग्रह आप पूछ रहा है तो ये हो जाएगा शुक्र। शुक्र को भोर का तारा, सांझ के तारा, सबसे चमकीला ग्रह, सबसे गर्म ग्रह बोला जाता है, कोई इसका उपग्रह भी नहीं है, ठीक। ये सब आपसे याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आपसे पूछता है तो संदर्भ के देवता भी शुक्र ग्रह को ही बोला जाता है, ठीक। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि शुक्र ग्रह आखिर ये रहा सूरज, उसके बाद तो बुध आता है, उसके बाद शुक्र आता है, उसके बाद आपको पृथ्वी आता है, उसके बाद मंगल आता है, उसके बाद क्षुद्र पत्री वाला बेल्ट आता है, उसके बाद बृहस्पति, शनि, यूरेनस, नेपच्यून आता है। ये इसे जो बाहर के ग्रह होते हैं इन्हें बाह्य ग्रह बोला जाता है, ये गैसीय और तरल अवस्था में होते हैं। और जो ये क्षुद्र पट्टी के अंदर जो ग्रह होते हैं ये होते हैं आंतरिक, और ये आपको सॉलिड अवस्था में होते हैं, ठीक। और ये क्षुद्र पट्टी के जो पाया जाता है ये मंगल और बृहस्पति के बीच में पाया जाता है, ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है, तो याद रखिएगा। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये तो बुध सबसे नज़दीक है सूरज का, लेकिन बुध नज़दीक होते हुए भी ये सबसे गर्म ग्रह नहीं है। कौन है? शुक्र सबसे गर्म ग्रह है। क्यों है? तो यहाँ पर शुक्र के आप देखिएगा वायुमंडल में सी ओ टू सबसे ज़्यादा है, पंचानवे से छियानवे परसेंट। और सी ओ टू का क्या काम होता है कि वो आपको सूरज के प्रकाश को अवशोषित कर लेता है और उसके गर्मी को बाहर नहीं निकलने देता है, इसी के कारण ये सबसे चमकीला और सबसे गर्म कहलाता है, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा?
ये हो जाएगा सबसे चमकीला या गर्म ग्रह, और इसका कोई उपग्रह भी नहीं है, बुध और शुक्र का कोई उपग्रह नहीं है। गोलकुंडा किला किस राज्य में स्थित है, ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। गोलकुंडा का जो किला है ये किस राज्य में स्थित है, आपके सामने ये ऑप्शन रहा। तो गोलकुंडा का जो किला है ये आपको तेलंगाना में स्थित है। कहाँ पर? हैदराबाद से कुछ किलोमीटर दूर में तेलंगाना में स्थित है, ठीक। ये ध्यान में रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक। तेलंगाना का स्थापना कब हुआ था? 2 जून 2014 को हुआ था। किससे कटकर हुआ था? तो ये आपको आंध्र प्रदेश से कटकर बना था तेलंगाना, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। और गुजरात, गुजरात के बारे में याद रखिएगा, गुजरात को जो तटीय रेखा है ये सबसे लंबा तटीय रेखा है। और कर्नाटक, कर्नाटक का राजधानी बेंगलोर होता है, और कर्नाटक की राजधानी बेंगलोर को सिलिकॉन सिटी बोला जाता है, ये भी ध्यान में रखिए, क्वेश्चन पूछ सकता है। कर्नाटक में सबसे ज़्यादा कॉफी भी होता है। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, किसे भूमध्य सागर का लाइट हाउस कहते हैं? भूमध्य सागर का लाइट हाउस किसे कहते हैं ये आपको बताना है। तो आप देखिएगा इटली के समीप ही एक द्वीप पाया जाता है जिस पर सिसिली नामक द्वीप है, जिस पर स्ट्रोम्बोली जो है ज्वालामुखी है, ये ऑलवेज फूटते रहता है ज्वालामुखी, इसलिए आपको भूमध्य सागर का इसे लाइट हाउस कहा जाता है, ठीक। तो तेरह के आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, आराम से लगा लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि एकमात्र अभ्यारण्य जहाँ पर कस्तूरी हिरण पाया जाता है, एकमात्र अभ्यारण्य का नाम बताना है, और यहाँ पर कस्तूरी हिरण पाया जाता है या कस्तूरी मृग भी बोला जाता है, मृग में हिरण ही होता है, ये पाया जाता है। ये कौन सा अभ्यारण्य है? तो देखिएगा जम्मू कश्मीर में दाचीगाम है, यहाँ पर आपको कस्तूरी मृग मिलती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। मधुमलाई कहाँ के है? तो ये मधुमलाई जो रिजर्व है ये आपको तमिलनाडु में पड़ता है। गिर जो है ये एशियाई शेर के लिए प्रसिद्ध है, और ये कहाँ पर पड़ता है? तो ये गुजरात में पड़ता है। और दाचीगाम तो आप जम्मू कश्मीर, और कान्हा, कान्हा टाइगर रिजर्व है जो कि मध्य प्रदेश में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए कि गागर में सागर भरना का अर्थ क्या है। ये हिंदी का क्वेश्चन है, आपके Syllabus के अकॉर्डिंग सभी क्वेश्चन मैं करा रहा हूँ। गागर में सागर भरना का अर्थ क्या होता है? तो थोड़े से शब्दों में अधिक बोल देना या कहना, ये आपको गागर में सागर भरने का अर्थ होता है, ठीक। तो ये पंद्रह के आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, किस हिल स्टेशन का नाम, नाम जो है अर्थ मिस के होता है प्लेस ऑफ थंडरबोल्ट। कौन सा हिल स्टेशन है जिसका अर्थ होता है उसके नाम का प्लेस ऑफ थंडरबोल्ट? तो एक ध्यान में रखिएगा, ये आपको पश्चिम बंगाल में स्थित एक जगह है जिसका नाम है दार्जिलिंग, और दार्जिलिंग टी भी आपको फेमस है। तो दार्जिलिंग, दार्जिलिंग मीन्स, दार्जिलिंग मीन्स होता है क्या? थंडरबोल्ट होता है। और लिंग मीन्स क्या होता है? तो प्लेस होता है, मीन्स की जगह। तो इसका ये आपको तिब्बती भाषा से निकल कर आया है दार्जिलिंग, तिब्बती भाषा से, वहीं से मतलब होता है, इसका मतलब ही होता है कि प्लेस ऑफ थंडरबोल्ट, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। तो दार्जिलिंग को बोला जाता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि चावल की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? चावल की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी, चावल की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? चावल के लिए बा-, बारिश की भी जरूरत पड़ती है, पानी का। चावल की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी जलोढ़ मिट्टी है, और पूरे भारत में देखा जाए तो सबसे ज़्यादा जलोढ़ मिट्टी ही पाया जाता है, जो कि नदियों के निक्षेपों द्वारा लाया जाता है। जलोढ़ मिट्टी दो प्रकार का होता है, एक बांगर होता है, एक खागर। इसकी पुरानी और नई जलोढ़ मिट्टी से बांगर और खादर बोला जाता है, ठीक। उसके बाद एक काली मिट्टी, काली को, काली मिट्टी में सबसे ज़्यादा कपास होता है, जिसे काली कपासी मिट्टी भी बोला जाता है। महाराष्ट्र और गुजरात वाले क्षेत्र में ज़्यादा मिलता है, जिसमें कपास होता है, आपको जो मूंगफली है ये सब उधर ज़्यादा खेती होता है। तो काली कपासी मिट्टी को एक और नाम से जाना जाता है, रेगुर मिट्टी के भी नाम से जाना जाता है, ठीक। आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह है कि सस्ती मुद्रा का अर्थ है, सस्ती मुद्रा या आपको देखिएगा सस्ती मुद्रा का मतलब क्या होता है, ये आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है।
आराम से ऑप्शन पढ़िए और फिर उसके बाद बताइए। तो सस्ती मुद्रा वो होता है जिसका ब्याज दर क्या होता है, निम्न होता है, ब्याज दर निम्न होता है, उसे हम लोग क्या कर सकते हैं, सस्ती मुद्रा कर सकते हैं, ठीक। तो अठारह के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, आराम से लगा लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए, कंचन का परवाची शब्द है, कंचन का परवाची शब्द क्या है, ये आपके सामने ऑप्शन है, देख लीजिए। तो कंचन का परवाची शब्द जो होता है ये होता है कनक, कनक कंचन ये एक दूसरे के परवाची, परवाची में से होता है समानार्थक शब्द, ये कंचन का परवाची शब्द है। तो उन्नीस का आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस देखिए, जिन वस्तुओं का लोग अधिक उपयोग करते हैं जब उनकी कीमत बढ़ती है क्या कहलाती है, ठीक। तो देखिए कीमत बढ़ने के बाद भी लोग अधिक उपयोग करते हैं, वो वैसे वस्तुओं को क्या कहलाता है ये आपको बताना है, ठीक। ये जिन वस्तुओं का लोग अधिक उपयोग करते हैं जब उसकी कीमत बढ़ती है उस वस्तु को क्या कहा जाता है, तो गैफिन कैपिटल कहा जाता है, गैफिन वस्तु कहा जाता है, ठीक। ये ध्यान में रखिएगा। बीस के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, ए हो जाएगा। कीमत बढ़ता है फिर भी लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, तो बीस के आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए, वयस्कों में आरबीसी का गठन में होता है, जो वयस्क होते हैं उनमें आरबीसी जो है रेड ब्लड सेल है उसका गठन कहाँ होता है, किसमें होता है, आपके सामने ऑप्शन है, ठीक। सब लोग अस्थि मज्जा तो जानता है, लेकिन कौन से अस्थि मज्जा में होता है ये आपको बताना है, ठीक। वयस्कों में तो ये जो होता है ये आपको लाल अस्थि मज्जा में होता है, लाल अस्थि मज्जा बोन मैरो जो है रेड बोन मैरो में आपको आरबीसी का गठन होता है वयस्कों में, ठीक। तो इसका आंसर याद रखिएगा, इक्कीस के आंसर सी हो जाएगा। वयस्क में देखिएगा तो आपको हड्डी की संख्या 206 होता है, वही बच्चा जब जन्म लेता है तो उसमें हड्डी की संख्या 300 होता है, ये भी ध्यान में रखिएगा। शरीर की सबसे बड़ी हड्डी फीमर है और शरीर की सबसे छोटी हड्डी स्टेपिस है जो कि कान में पाया जाता है और फीमर जांघ में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर बाईस देखिए, बच्चों का लिंग निर्धारण किसके गुणसूत्र से होता है? देखिए किसके गुणसूत्र से होता है लिंग निर्धारण, ये आपको बताना है, ठीक। देखिए गुणसूत्रों की संख्या छियालीस पाया जाता है मनुष्यों में, जिसमें चौवालीस गुणसूत्र जो होता है सेम सेम होता है, वो मेल में भी और फीमेल में भी। लेकिन आपको देखिएगा दो गुणसूत्र में इसकी एक जोड़ी जो गुणसूत्र एक जोड़ी में दो होते हैं, ऐसे तेईस जोड़ी गुणसूत्र होता है जिसका छियालीस गुणसूत्र हो जाएगा टोटल। तो ये साधारण होते हैं, चौवालीस साधारण होते हैं जो कि सभी में पाते हैं, मेल फीमेल दोनों में। लेकिन ये जो होते हैं दो गुणसूत्र में इसकी एक जोड़ी जो गुणसूत्र पाया जाता है, ये ध्यान में रखिएगा, इसमें एक्स वाई और एक्स एक्स, तो ये एक्स एक्स है, मीन्स कि आप देखिएगा कि फीमेल में टोटल छियालीस का छियालीस गुणसूत्रों की संख्या एक्स एक्स होता है, ठीक। और जो आपको मेल है उनमें गुणसूत्रों की संख्या देखिएगा तो आपको पैंतालीस तो होते हैं आपको एक्स, लेकिन एक हो जाता है वाई, ठीक। तो ये आपको टोटल मिलाकर छियालीस हो जाता है। तो यहाँ पर आप देखिएगा जो वाई गुणसूत्र होता है वही आपको जो मेल वाला होता है वो बताता है कि लड़का होगा कि लड़की होगा, ठीक। तो वाई अगर आता है तो लड़का है और एक्स आता है तो वो लड़की हो जाती है, ठीक। ये ध्यान में रखिएगा, मतलब कि एक्स वाई हुआ तो लड़का और एक्स एक्स हुआ तो लड़की हो जाती है, ठीक। तो यहाँ पर मैं बता दूं कि ये पिता के पिता के ही गुणसूत्र से लिंग निर्धारण होता है, ये ध्यान में रखिएगा। बाईस के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, परमाणु में न्यूट्रॉन किसके द्वारा खोजा गया था? जो परमाणु में न्यूट्रॉन होते हैं ये किसके द्वारा खोजा गया था, ये आपके सामने ऑप्शन है, क्वेश्चन बताना है इसका आंसर। देखिए जो परमाणु होते हैं ये परमाणु हुआ, ठीक। इसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते रहते हैं जो कि ऋण आवेशित होता है। इसके नाभिक में प्रोटॉन होता है और न्यूट्रॉन होता है। न्यूट्रॉन पर कोई आवेश नहीं होता है, जबकि प्रोटॉन पर घन आवेश होता है। तो ये पूछता है कि न्यूट्रॉन की खोज किसने किया था, तो चेडविक के नाम आप जान रहे होंगे, जेम्स चेडविक का, उन्होंने ही आपको इसका खोज किया था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा।
रदरफोर्ड ने न्यूक्लियस का खोज किया था, ये जो न्यूक्लियस होता है ये इसका रदरफोर्ड ने खोज किया था। आगे चलते क्वेश्चन नंबर चौबीस देखिए कि पानी को वाष्प में बदलने को क्या कहा जाता है। अगर पानी है, वाटर है, अगर वो वाष्प में बदल रहा है तो उसे क्या कहा जाता जाएगा। ये आपके सामने ऑप्शन है। तो आप जान रहे होंगे दो परिवर्तन होता है, एक रासायनिक परिवर्तन। रासायनिक परिवर्तन में क्या होता है कि एक बार बदल जाएगा ना तो फिर वो उसी रूप में नहीं आएगा। एक होता है भौतिक परिवर्तन। भौतिक परिवर्तन में एक बार बदलने के बाद भी वो उस रूप में आ सकता है, जैसे कि बर्फ पिघलकर पानी बन गया तो फिर एक बार बर्फ वो बन सकता है अगर ज़्यादा ठंडा किया जाए तो, या वाष्प अगर मान लीजिए पानी है वो वाष्प के रूप में उड़ गया तो फिर उससे ठंडा किया जाएगा, गैस जो वाष्प वाला होता है वो पानी के रूप में आ जाएगा, तो वो क्या होता है, भौतिक परिवर्तन कहा जाता है, ठीक, पानी से वाष्प बनना, ध्यान में रखिए। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखिए कि निम्नलिखित में कौन सी सबसे कठोर धातु है, ये बताना है कि इनमें से कम सबसे कठोर धातु कौन है, निम्नलिखित में कौन सी सबसे कठोर धातु है, आपके सामने ऑप्शन है। देखिए ये पूछ रहा है कठोर धातु, अगर पूछा जाए कि अधातु में सबसे कठोर कौन होता है, अगर ऐसे मात्र पूछे और हीरा देवे कि सबसे कठोर इनमें से कौन है और हीरा ऑप्शन में है तो हीरा ही होगा, ठीक। और हीरा शीशा काटने के भी काम में आता है, लेकिन हीरा एक प्रकार का अधातु होता है। तो अगर यहाँ पर पूछ रहा है कि सबसे कठोर धातु पूछ रहा है और धातु में आपके सामने ऑप्शन प्लेटेनियम दिया हुआ है, प्लेटेनियम बहुत ही कठोर होता है धातु में, ये याद रखिएगा, आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। और ऐसे पूछे अधातु में तो वो हो जाता है हीरा सबसे कठोर, और पृथ्वी पर सबसे कठोर इस जो है अधातु धातु दोनों मिलाकर अगर पूछता है तो अधातु में आपको हीरा ही हो जाएगा, आंसर हीरा ही होगा अगर ऑप्शन में आप दीजिएगा तो। तो यहाँ पर धातु अधातु ध्यान से क्वेश्चन देख लीजिएगा। चांदी देखिए, चांदी एक ऐसा धातु है जो कि विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक माना जाता है, ठीक। और लो सोना देखिए, सोना एक ऐसा धातु है जो कि आघातवर्धनीय, इसकी पीट कर बहुत लंबा तार बनाया जा सकता है, आघातवर्धनीय।
टोटल हमने आपको 25 क्वेश्चन कराया। इस 25 क्वेश्चन में से आपने कितने क्वेश्चन सही किए जरूर बताइएगा। और अगर कोई क्वेश्चन में डाउट है कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिएगा। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।